अब आपको पॉलिटिकल विजर्ड माना जा रहा है देश में, जो असंभव है, ने ने आप इनकार मत किजिए, आप ममता मैनेजी से भी बात करते हैं, आप गोवा में भी किसी के पार्टी को तोड़ देते हैं, आप किसी को तोड़ के ले आ जाते हैं, आपकी खिलाफ जो ल गाड़ी आई, गाड़ी में वो सारे उपोजिशन को बिठा के और उनके साथ सारे लोगों को लेके वोट करा के वोट जीत के आगे, तो ये आप में, ये कौनसी पोलिटिकल इंस्टिंक्ट है, कि आप सब को ले भी जाते हैं, सब को तोड़ भी देते हैं, कुछ तो ये स् conviction मानता हूँ, अभी अभी सादू जी ने पूशा, अगले कुन सरकार तोर रहा है, सारा कॉंग्रेस का सोरका तोर जाता है, सारे कॉंग्रेस का सोरका डेस से तोर जाना साहिए, no Congress government should exist in India, ये डेस के लिए सेवा है, अभी जो Congress Party जो है, आप देखे क्या हुआ है, राहूल ग सतर सालों की हिस्ट्री में सबसे बड़े लॉस हिमनत विश्वा सर्मा है, उन्होंने आपको जाने क्यों दिया, उनके आपके साथ प्रॉबलम क्या है, कोई व्यक्तिकत प्रॉबलम है क्या, मैं आपको दो तिन बात करता हूँ, मेरा प्रॉबलम क्या है, डेस में गंधी फ में गांधी फेमिली है महत्मा गांधी राज मुहन गांधी तुसर गांधी बरिया से हाइजेक करके गांधी फेमिली हो गिया दूसरा फेमिली Congress था किसका party? सुभाज संडरो बोश का party Congress किसका party था? गांधी जी का party Congress किसका party था? बाल गंगा तिलर धर तिलक का party अभी Congress क्या गट है? Family will be upset कुन सा family है यार भाई? ये सारा जो एक political system बना लिया इससे डेश को बाहर निकालना है तो जहाँ जहाँ Congress का सरकाद तोड़ता है मेरा contribution हो भी ना हो मुझको पूछने से में बहुत गरप से बोलता हूँ है तोड़ गिया तो अच्छा हुआ तोड़ दिया तो अच्छा हुआ अच्छा हुआ मेरा I don't have any apology on that अभी भी अगले कुन सा स्टेट का नाम पूछा था में अगर आपका पैनल में था में दो टिन स्टेट का नाम गिना देता था हो ना हो अलग बाद है होने से अच्छा सा ने होने से भी कुस कु टेंशन रहेगा उदर में आप दो दिन के बात देखिए मैं आपको सिंपल कुस कुस एक एक मेरा कहाँ प्रॉबलम है आपने पूछा चब कॉंग्रेस में लोग रहता है बरिया है that they they resign from Congress they will say इसका उपर CBI है E.D. है अरे भाबा अगर तुम जानते थे उनका उपर CBI E.D. है तब उनको तुमने पार्टी से निकाला क्यों नहीं आप क्या washing machine हो आपका साथ रहने से तो अब याद नहीं होता है कि इसका खिलाप आपका CBI E.D. है जो आर्गुमेन वो BJP का उपर डेता है बीजेपी में थो अकाल आया है लेकिन बाईस साल बीस साल तो कांग्रेस में रहा अगर उनका उपर E.D. है उनका उपर CBI है आप उनको पार्टी से अलग करना है कर देना साहिए था why you have made in ship minister आप पर भी तो एजिंसी अलगाई गईगी अगर मैं कॉंग्रेस से बीजेपी जाता हूँ, इसका उपर तो CBI का केज है, इसलिए आ गिया, मतलब आप हमको स्लेप बना के रखना साते हैं, मैं निकालो तो मेरा उपर लांचन, मैं रहू तो मैं बहुत अच्छा बेखती हूँ, यह सब बाते जो, यह लोग पार्टी को, नहीं, नहीं, यह बिन डिसलोयल तो दा फेमिली, हरे, कहां लिखा है मैं फेमिली का उपर लोयल रहना है, लिखा है कि भारत का संग्विधान का उपर मैं आसता रखूंगा, कोई तो मेरा ओर्थ नहीं है कि मैं एक फेमिली का उपर आसता रखूंगा, मेरा मन है, मैं नहीं इंडिरागंधी बड़कें दा कंपरे कंपरे कांपर्म आफ। पार्टी तोलना बहुत बुरा बाद है, हरे भाई, सिदाम बरम जी, आपने पार्टी नहीं तोरा था क्या, पार्टी तोलना बहुत बुरा बाद है, हरे इंडिरा गंधी मैम, आपने पार्टी नहीं तोरा था क्या, ये गद्दार है, अरे आपने कॉंग्रेस का ओफिसियल KCL candidate को अपने defeat नहीं करवाय था क्या हिमन्त भिश्या सर्मा party से निकाल आते है तो में गुनागार हो लेकिन Congress का official president nominee को इंडिरा गंडी हरा देता है then she is a hero तो ये बात करते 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 they have taken this nation for granted और आगे नहीं हो सकता I agree, it should be nation first not family first ladies and gentlemen I will give him only two words to describe him अंग्रेजी में original or unconventional politician भारत के उभरते वे politician Himanta Biswasarva, big round of applause for him please thank you, thank you Himanta thank you